दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UP TGT PGT exam के बारे में, एक बड़ी ऐलान के बारे में। इसके साथ ही हम बात करेंगे तदर्थ शिक्षकों को लेकर। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा परिषद के माध्यम से एक नई भर्ती को लेकर जो विज्ञापन है वो जारी किया गया है, इसकी योग्यता, इसके अलावा इससे संबंधित तमाम वो डिटेल मैं आप सभी को बताऊंगा। इसके अलावा अगर हम बात करें यूपी के अंदर शिक्षक भर्ती आयोगों के बारे में, अब एक एक करके शिक्षक भर्ती आयोग बंद होते हुए दिखाई देंगे। उसकी वजह क्या है वो आप जानते हैं। उत्तर प्रदेश के अंदर नए शिक्षा सेवा आयोग का गठन होना। इसी तरीके से डिटेल में जानकारी के साथ हम बात करने वाले हैं शिक्षकों के नए पदों के सृजन के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबा लें। शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के माध्यम से एक नई भर्ती को लेकर जारी विज्ञापन के बारे में, तो यहाँ पे दोस्तों आप सभी के सामने ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाता है। मैं आपको बता दूँ थोड़ा सा नोटिफिकेशन ब्लर सा आएगा, उसकी वजह क्योंकि ये जारी इस प्रकार ही किया गया, बहुत लंबा चौड़ा है। तो यहाँ पे आप सभी के सामने उत्तर प्रदेश सरकार का लोगो देखने के लिए मिलेगा। जारी कहाँ से किया गया है? महानिदेशक स्कूली शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय के माध्यम से, समग्र शिक्षा विद्या भवन निशांतगंज लखनऊ की ओर से। यहाँ पे वेबसाइटें आप सभी को दोनों देखने के लिए मिल जाएंगी और यहाँ पे जानकारी दी गई है शिक्षा का अधिकार निपुण भारत के तहत ये भर्ती आपको देखने के लिए मिलेगी। अब अगर बात की जाए कि इसके फॉर्म कैसे भरे जाएंगे, तो फॉर्म आप सभी को ऑफलाइन माध्यम से भरने पड़ेंगे, जिसको आप सभी को भेजना पड़ेगा। आवेदन से संबंधित जानकारी भी इसी के अंदर दे दी गई है कि आवेदन आपको ऐसे करने हैं, पिता का नाम, माता का नाम, आयु, इसके अलावा श्रेणी, पत्र का व्यवहार, गृह जनपद, शैक्षिक योग्यता, प्रोफेशनल, इसके अलावा जो भी अलग-अलग जानकारी आप सभी से मांगी जाती है। स्वप्रमाणित रंगीन फोटो भी आपको लगाना पड़ता है। अब इसके अंदर अगर बात की जाए योग्यताओं के बारे में या फिर कौन-कौन आवेदन कर सकता है, तो वो सारी जानकारी इसके अंदर भी दी गई है। अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके ले सकते हैं। अगर बात की जाए कुछ और जानकारी के बारे में, तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि उत्तर प्रदेश के सभी शिक्षा परियोजना परिषद के अंतर्गत राज्य परियोजना कार्यालय एवं जनपदीय कार्यालयों में अस्थायी रूप से, मतलब कि यहाँ पे आपको परमानेंट नहीं है, ये वैकेंसी आपको देखने के लिए मिलती है संविदा पर, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर, ठीक है। निम्नलिखित पदों के लिए प्रतिनियुक्ति के आधार पर योग्य और इच्छुक एवं अर्ह अभ्यर्थी आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। दो बातें आप सभी को इसके लिए ध्यान रखने वाली हैं। पहली ये कि इस भर्ती के ऑफलाइन आवेदन होंगे। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि इसके लिए जो आवेदन आपको देखने के लिए मिलेंगे वो प्रतिनियुक्ति के आधार पर देखने के लिए मिलेंगे। और तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वैकेंसी अस्थायी है, मतलब कि परमानेंट नहीं है। अगर बात की जाए वैकेंसी के डिटेल के बारे में, तो सहायक वित्त एवं लेखा अधिकारी की वैकेंसी होगी। पदों की संख्या आप सभी के सामने यहाँ पे दी गई है कि छप्पन पद रहेंगे। लेवल की अगर बात की है तो आठवीं लेवल का आप साथ में मतलब वेतन का जो मान होगा वो लिखा हुआ है।
सैंतालीस हज़ार छः सौ से लेकर एक एक लाख इक्यावन हज़ार के समथिंग आपका वेतन देखने के लिए मिलता है। पद की योग्यता विवरण यहाँ पर दिया गया है कि पदों की जो संख्या वो घट बढ़ सकती है। विज्ञापित पदों के लिए राज्य सरकार अथवा भारत सरकार के किसी अधिकारी कर्मचारी जो निर्धारित वेतनमान एवं वेतन लेवल अथवा समतुल्य वेतनमान तथा वेतन इससे ठीक का वेतन या फिर लेवल नीचे का अथवा समतुल्य वेतन के कार्य हाँ तो आवेदन करने के लिए आप एलिजिबल हैं। ठीक है, ये बात हो जाती है। इसी तरीके से यहाँ पे और भी बहुत सारी जानकारी लिखी हुई है कि इसके अंदर कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, क्या-क्या आप सभी से मांगा जाएगा। उक्त पदों के चयन के लिए वित्त लेखा ऑडिट के कार्य में कम से कम तीन वर्ष का अनुभव आपको होना चाहिए। टैली पैकेज की जानकारी होनी चाहिए, उनको आपको वरीयता दी जाएगी। यदि अभ्यर्थी इससे पहले सर्व शिक्षा अभियान में सेवारत हो चुका है तो उसकी प्रतिनियुक्ति की अवधि समाप्त छः महीने हो जाना चाहिए, तब उनको यहाँ से दोबारा से मौका मिलेगा। और भी बहुत सारी यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन है, बस मैं आपको यही कह सकता हूँ कि आप इसको चाहें तो देख सकते हैं। अगर बात की जाए प्रतिनियुक्ति पर आए अधिकारी या कर्मचारी की जो सेवा सामान्यतः तीन साल से लेकर पाँच साल की आपको देखने के लिए मिलेगी, मतलब कि कम से कम तीन साल और अधिकतम पाँच साल तक आपको ये नौकरी देखने के लिए मिलती है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हैं। लिखा हुआ है कि आपकी जो होनी चाहिए एज वो एक जनवरी 2023 तक यहाँ पर देख लेनी चाहिए आपको पूरी। इसके अलावा अगर बात की जाए आवेदन के बारे में तो 10 फरवरी तक आप सभी को यहाँ पर जो आवेदन है वो करने होंगे। 10 फरवरी 2023 के बाद कोई भी नया आवेदन यहाँ से स्वीकार नहीं किया जाएगा। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है TGT PGT को लेकर एक बड़े ऐलान के बारे में, साथ ही तदर्थ के पदों के बारे में। TGT PGT के बाईस हज़ार पदों को जोड़े जाने के लिए अभ्यर्थियों के माध्यम से पंद्रह सोलह दिन तक लगातार धरना प्रदर्शन दिया गया था। मुद्दा सीएम योगी तक पहुंचा, लेकिन अभी तक शिक्षा मंत्री ने इस मुद्दे के बारे में कोई भी आश्वासन नहीं दिया है। लेकिन इसी बीच अगर बात की जाए तदर्थ शिक्षकों के बारे में, एक बार फिर से समाचार पत्रों के अंदर एक बड़ी जानकारी सामने निकल कर आनी शुरू हो गई है। छात्रों की मांग है कि तदर्थ शिक्षकों के रिक्त पदों को TGT PGT भर्ती के अंदर जोड़ दिया जाए। तो वहीं दूसरी तरफ यहाँ पे आप सभी के सामने समाचार पत्रों में जानकारी देखने के लिए मिलती है कि निश्चित मानदेय पर रखे जाएंगे एडहॉक शिक्षक। मामला क्या है वो आप सभी को नीचे देखने के लिए मिलेगा कि एडेड इंटर कॉलेजों के अंदर तदर्थ, जिनको एडहॉक के नाम से जानते हैं, शिक्षकों के विवाद हल निकालने के लिए सरकार अब इनको नियत मानदेय पर रखने की तैयारी कर रही है। इसके लिए प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है, ये भी जानकारी देखने के लिए मिली है और कैबिनेट की मंजूरी के बाद में मानदेय पर रखने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। लिखा हुआ है कि एडेड इंटर कॉलेज टीजीटी और पीजीटी परीक्षा के जरिए माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के शिक्षकों की जो भर्तियाँ वो देखने के लिए मिलती हैं। कई बार भर्तियों में विलंब होने से, किसी वजह से भर्तियों में देरी होने की वजह से खाली पदों पर प्रबंध अपने त, अपने स्तर से भर्तियां कर लेता है। ऐसे तदर्थ शिक्षक समय समय पर भर्ती होते रहते हैं। सामान्यतः अगर बात की शिक्षक इनका वेतन भी नहीं, वेतन मिलने लगता है, बाद में इन भर्तियों विवाद हो जाता है।
कोर्ट में मामला पहुंचा तो विवाद बढ़ने से आप सभी जानते हैं कि तिरानवे से लेकर 2000 तक के तदस्थ शिक्षकों को नियमित किया गया, लेकिन ऐसे में इसके बाद के जो तदस्थ शिक्षक थे उनको नियमित नहीं किया गया था। अब जानकारी ये भी देखने के लिए मिल रही कि इनको लेकर यहाँ पर नियत मानदेय पर रखा जा सकता है। हालांकि अभी आधिकारिक तौर पर कोई जानकारी नहीं दी गई है और अगर सरकार ऐसा कोई निर्णय लेती है तो ये कहीं ना कहीं छात्रों के लिए घातक साबित होगा। तो वहीं दूसरी तरफ UP TGT PGT exam date को लेकर छात्रों ने एक बड़ा ऐलान कर दिया है। 9 फरवरी को छात्र बड़ा धरना प्रदर्शन करने वाले हैं पत्थर गिरजा घर पर जाकर। TGT PGT 2022 की परीक्षा के लिए 9 फरवरी को एक बड़ा धरना प्रदर्शन करने की तैयारी कर रहे हैं। छात्रों का कहना है कि अब अभ्यर्थी घर बैठकर अगर TGT PGT की तैयारी करते रहे तो हो सकता है कि 2022 की तरह 23 का साल भी पूरा निकल जाए। बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग के बारे में। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग अब बनता दिखाई दे रहा है और इसके चलते कई ऐसे आयोग होंगे जो कि पूरे तरीके से बंद हो जाएंगे। इसी के संबंध में पहले आयोग की शुरुआत आज से हो चुकी है और ये आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिलता है कि अध्यक्ष को नहीं मिला सेवा में विस्तार, भर्ती के लिए इंतजार। मामला क्या है वो आप सभी जानते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर शिक्षक भर्ती को लेकर है। असिस्टेंट प्रोफेसर शिक्षक भर्ती यहाँ से निकाली गई थी। उम्मीद थी कि इस भर्ती की परीक्षा होने के बाद ही ये आयोग बंद होगा, लेकिन नहीं ऐसा हुआ। अब ऐसे में ये जो भर्ती होगी वो तो नए आयोग के माध्यम से होगी होगी ये आयोग भी पूरे तरीके से बंद हो जाएगा, जिसका नाम था उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग। अब इस आयोग को बंद करके नए शिक्षा सेवा आयोग के माध्यम से ही नई भर्तियों के विज्ञापन जारी होंगे, क्योंकि सरकार के माध्यम से किसी के अंदर भी नए सदस्य नहीं भेजे जा रहे हैं और ना ही नए यहाँ पे कहीं ना कहीं आप सभी के सामने चेयरमैन बिठाए जाएंगे, क्योंकि सरकार चाहती है अब नए आयोग को बनाना, जिसके चलते एक एक करके सारे जो यहाँ पे आयोग है बंद होने की कगार पे हैं। बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर शिक्षकों के नए पद सृजन के बारे में। ये मामला संबंधित है संस्कृत कॉलेजों के अंदर। जानकारी देखने के लिए मिली है कि यूपी के अंदर 24 से ज़्यादा संस्कृत कॉलेज खुलेंगे और अगर कॉलेज खुलेंगे तो नए शिक्षक के यहाँ जो पद होंगे वो यहाँ पे आप सभी के सामने बढ़ते हुए दिखाई देंगे। लिखा हुआ है कि अगर बात की जाए बारह सौ छियालीस मौजूदा हैं, लेकिन 24 और नए इंटर कॉलेज खुलने वाले हैं। इससे फ़ायदा ये मिलेगा कि नए शिक्षकों की जो संख्या होगी उसके अंदर रिक्त पदों की संख्या बढ़ोतरी देखने के लिए मिलेगी। संस्कृत विद्यालयों के अंदर जल्दी नई भर्ती का विज्ञापन भी जारी होने वाला है। ऐसे में ये पद खुलते हैं तो और भी अच्छी और खुशखबरी देखने के लिए मिलेगी। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.